तो जब बच्चे अपनी पढ़ाई में रूची लेने लग जाते हैं और उनको समझ में आ जाती है पढ़ाई की एहमियत क्या है तो मुझे बार-बार बोलना नहीं पढ़ता कि पढ़ाई क्यों जरूरी है बच्चे अपने आप ही बहुत रूची लेने लगते हैं इससे मेरी जो प्रिंसिपल माम है वो भी बहुत खुश है जो भी प्रगती बच्चे कर रहे हैं पढ़ाई में तो वो मुझे अजादी देती है कि मैं अपने तरह का सिलिबर्स कर सकूं क्लास में तो इससे मुझे सहूलियत रहती है जो जैसी पढ़ाई में बच्चों को करव मैं करवा सकती हूँ, साथ जिसद जो बच्चों के मातापिता है वह भी बहुत रूची लेने लग गई हैं बार-बार कूछताच करने आते हैं कि बच्चे में कितना पढ़ाई करी, कितने नमबर आए एक टेस्ट में तो इससे बच्चे छुटियां भी बहुत कम लेने लग गए हैं तो मुझे एक ही पार्ट को बार-बार दोहराना नहीं पड़ता है एक ही बार में सब बच्चे होते हैं और उसी में सब पढ़ लेते हैं